तो यह अगर आप gaming laptop search आप रहे हैं अगर आपका बेड़ चालिस जार है ये वीडियो में आपके लिए कर रहा हूं ज्यादा समय खराब नहीं करने वाला CP बात करते हैं आप normally smoothly कर सकोगे आपको कोई भी प्राब्लम नहीं आने वाली end मैं आपको दो या एक laptop आशा भी बताऊंगो जिस पर अगर आपने 4K करना है आप वो भी कर सकते हो तो start करते हैं 43,000 के budget में मिलेगा अगर आप extra pay कर सकते हो तो आप 11th generation की और चले जाना ठीक है आगे बात करते हैं इसमें आपको SSD देखने को मिलेगी अगर मैं SSD की बात करो इसमें जारे जो डाटा है वो जल्दी ट्रांसफर हो जाता है इस comparison क्याज़ है HDD के साथ ठीक है 8GB RAM देखने को मि मिलता है और कोई भी reason नहीं है इसको number five पर रखने का तो भी अगर आपको HP का ही laptop चाहिए अगर आपने वीडियो एट्टिंग करनी है जा अगर आपने नॉर्मल सैटिंग पर gaming करनी है आप इस laptop पे कर सकते हो बस मैं आपको यह चीज़ कहना चाहता हूँ कि आपने 16GB RAM के और 10th and 11th generation के साथ जो की सच में तगड़े पुरसाइस रहे ठीक है कोई भी problem issue नहीं आने वाला आगे बात करते है number four की number four की बात करूं number four पर यार मैंने रखी है MI Notebook Ford Inc. को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले यह laptop भी आपको 41,000 के बटर में देखने को मिल जाता है laptop का design build quality करते हैं आपको Intel UHD graphic भी देखने को मिल जाते हैं ठीक है आपको MX350 2GB graphic car भी देखने को मिल जाते है तो यगर आप 2GB के और जाना जाते हो आप जा सकते हो लेकिन उसका price आपको देखने को मिलेगा 46,000 के बटर में and इसमें आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है 8GB RAM मिल जाती प्लस आपको SSD देखने को मिल जाते हैं अभी मैं आपको इसका minus point भी बता देता हूँ so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसके minus point की बात करूँ आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आ जाता है so that's why मैं इसको number 4 पर रखा है तो आप इस ची iPad भी बहुत जादा सही है long battery lap मिलती है सबसे पहली सबसे पहली बात आती है कि आपको 10 hours का battery backup मिल जाता है मैं जितने भी आपको laptop बता रहो ना कि कि किसी laptop में भी आपको 10 hours का battery backup नहीं मिलता जो कि सच में की plus point आ जाता है MI notebook 14 का अभी आगे बात करते है number 3 की number 3 की बात करो या number 3 पर मैंने रखा Lenovo IdeaPad Slim 3i को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले इसका budget बहुत ज्यादा सही आपको मिल रहा है so that's why मैंने इसको number 3 पर रखा because अगर आपका budget 40,000 से भी कम है अगर आप extra पे नहीं कर सकते आपके लिए best deal हो सकता है Lenovo IdeaPad Slim 3i Plus अगर मैं इसके budget range की बात को 37,000 के budget में मिल जाता है plus आपको इसके साथ Lenovo laptop bag भी देखने को मिल जाता है मतलग अगर मैं उस laptop bag की price की बात करूं वह आपको 2000 के budget में देखने को मिलता है तो यह laptop का प्राइज हो जाता है 35,000 के budget में अगरा 5% या 10% off ले ले लेते हो HDFC कार पे या SBI कार पे इस laptop में आपको 5000 less देख आपको 11th generation के साथ भी देखने को मिल जागा भी अगर आप 11th generation के और जा सकते हो आप देख लेना है अगर आपको 10th generation बहुत है तो आपको वह laptop भी बहुत अगरा मिल जाता है कोई problem नहीं आती है 10th generation हो गया 11th generation हो गया इतना इनका जो फ़रक वगरा नहीं होता ठीक है आप long time यूज कर सकते हो इस laptop को as a student हो as a office बर के लिए चाहिए अगर आपने को heavy software यूज करना अगर आप video acting बगारा भी करना चाहतो उसके बाद भी अगर आप normal setting पर gaming भी करना चाहतो आप इस laptop पे कर सकते हो प्लस आपको 8GB RAM देखने को मिल जागी 12GB तक आप upgrade कर सकते हो प्लस आपक office भी देखने को मिल जाता है 2019 version यह laptop के main specification तो मैंने आपको बता दी अभी मैं आपको फिर से repeat कर देना चाहता हूं कि आपको 8GB RAM मिल जाते है लेकिन आपने upgrade करनी ही करनी है 12GB तक आपने रखनी ही रखनी है ठीक है अगर आपने gaming करनी है अगर आपने video editing करनी है अगर आपने को student काम करना जाते हो MS office पे काम करना जाते हो जब कोई loaded file पे काम करना जाते हो फिर तो आपके लिए 8GB बहुत है अगर आपको video editing करनी है जा gaming करनी है 12GB RAM minimum रख लेना विकरस इसमें भी आपको integrated जो है ग्राफिक कार देखने को मिलता है तो आगे बात करते है नंबर 2 नंबर 2 की अगर आपको 41,000 के बदर में एक slim and stylish design भी चाहिए अगर आपको gaming भी करनी है अगर आपको video editing भी चाहिए प्लस अगर आप कहीं पर लेकर जाते हो कोई बंदा आपके laptop को देखता है सच में कोई बंदा जज़ करेगा कि laptop का price बहुत सही है and ऐसा बिल्कुल भी नहीं ये look देत कि ये 40,000 के बदर में आपको देखने को मेलेगा ठीक है आपको 2020 model देखने को मेलेगा आपको i3 11th generation के साथ मिलता है 8GB RAM मिल जाते है 16GB तक आप अपकरेड कर सकतो प्लस आपको fingerprint भी देखने को मेलेगी मैंने आपको पहले बता दिया slim and stylish design है तीन गलज में देखने को मिलता है मैंने आपको असूस laptop के भी बता दिया सच में laptop का जो design है जा color लोगा रहा है वो बहुत ज्यादा लोग सही देते हैं and specification के according देखा जाए वो भी बहुत अपर आपको मिल जाता है आपको i3 देखने को मिल जाता है 11th generation के साथ SHD देखने को मिल जाता है 16GB तक आप RAM को upgrade कर सकतो and आपने करनी है ऐसानी है कि आपने 8GB रखनी है अगर आपको experience अच्छा चाहिए तो आपने 16GB RAM minimum रखनी है आप आगे बात करते हैं number one की number one की बात करो number one पर यार मैंने रखा इस तर इस पार 5 को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले अगर इसके budget range की बात करो अगर आप extra pay कर सक सकते हो आप इस laptop के और चले जाना because आपको 45,000 के बदर में specification फूरे loaded मिल जाते है आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है जो कि आप upgrade कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको SIT देखने को मिलेगी graphic card की बात करो आपको 2GB graphic card देखने को मिल जाते है तो इस पे तो आप normally gaming भी कर सकते हो अगर आपने 4K भी try करना आप कर सकते हो बस आपने 16GB RAM minimum रख लेनी है 2GB आपको graphic card मिल जाएगा i5 के साथ आपको 10th generation के साथ देखने को मिल जाता है processor भी बहुत तगड़ा है RAM भी तगड़ी हो जागी and आपको graphic card भी 2GB मिल जाएगा तो भी आपने जैसे भी use करना है आप कर सकते हो तो अभी मैंने आपको सभी laptop के specification बता दिये मैं आपको फिर से repeat कर देता हूं अगर आपका budget increase हो जाता अगर आप 45,000 या 46,000 पे कर सकते हो आपके लिए Acer Spire 5 या MI Notebook 14 best deal हो सकते है इन दोनों में से जो भी आपको सही लगती है आप उसके और जा सकते हो and अगर आप जा सकते हो लिनो वो आईडिया पैट स्लिंग 3i किया ठीक है वो लूटिड मिल जाता है ऐसा specification के एक यह प्लस उसके साथ आपको बैग मिल जाता है and अगर आप 5% यह 10% आप ले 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 लेते हो उसका प्राइज और भी कम हो जाएगा जो कि आपके लिए ही benefit होने बाला आप सभी के लिए जो मैंने laptop बता है वो बैस चील हो सकते हैं अब यह आगे मिलते हैं कोई नया topic बगारा लेकर आएंगे आपके साथ share करेंगे तो यार मेरी वीडियो यही पर हो जाती है खरतम अगर आपको मेरी वीडियो को like करदाना, comment करदाना, share करदाना, दोस्तों को ब झाल आपके आपके साथ